हेलो दोस्तों, मैं हूं शिवम, स्वागत करता हूं आपका Study Boost में। आज Reasoning का न्यू चैप्टर शब्द संरचना है। देखिए दोस्तों, इसका जो पहला टाइप है वो क्या है, शब्द के अक्षरों से विकल्प का शब्द बनाना। देखिए दोस्तों, आपको एक शब्द दे दिया जाएगा और आपसे कहा जाएगा कि उस शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके कौन सा शब्द जो है बनाया जा सकता है। आपको चार से पाँच ऑप्शन दे दिए जाएंगे, आपको बताना होगा कि उस शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके कौन सा शब्द बनाया जा सकता है। जैसे देखिए आपके सामने एक क्वेश्चन लिखा हुआ है। सबसे पहले देखिए नोट लिखा हुआ है जिसमें दिया गया है कि दिए गए वैकल्पिक शब्दों में से उस शब्द को चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके बनाया जा सकता है। तो देखिए दोस्तों, आपके सामने जो है प्रिपरेशन शब्द लिखा हुआ है और यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो आपको बताना है कि जो प्रिपरेशन शब्द है उसके अक्षरों का प्रयोग करके इन चार ऑप्शनों में से कौन सा शब्द बनाया जा सकता है। तो देखिए सबसे पहला ऑप्शन क्या है, पैम्पर। तो देखिए दोस्तों, इसके जो पहले दो अक्षर देखिए पैम्पर शब्द के, तो देखिए पी और ए, देखिए पी और ए इसमें है, पर देखिए यदि शब्द के एम अक्षर को देखें तो देखिए प्रिपरेशन शब्द में कहीं भी एम नहीं आ रहा, तो मतलब जो है पैम्पर शब्द जो है इस प्रिपरेशन शब्द से नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि पैम्पर शब्द में जो एम अक्षर का यूज हो रहा है जबकि प्रिपरेशन में कहीं भी एम नहीं आ रहा है, तो जो पैम्पर शब्द है वो नहीं बनाया जा सकता है। अब देखिए दूसरा शब्द क्या है, रिपीट। तो रिपीट जो है क्या प्रिपरेशन से बनाया जा सकता है। तो देखिए सबसे पहले लिखा हुआ है आर ई पी, तो देखिए आर ई पी आपको यहाँ तक तो मिल गया है यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर ई है, तो देखिए इस शब्द में प्रिपरेशन शब्द में जो ई का यूज है सिर्फ एक बार हो रहा है, पर यहाँ पर रिपीट में ई जो है दो बार यूज हो रहा है, तो रिपीट शब्द भी नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि जो प्रिपरेशन शब्द के अक्षरों से हमें रिपीट को बनाना है तो प्रिपरेशन शब्द में सिर्फ एक अक्षर आ रहा है, पर रिपीट में जो है दो अक्षर आ रहे हैं। ये रिपीट शब्द जो है प्रिपरेशन शब्द के अक्षरों से नहीं बनाया जा सकता। अब देखिए पार्टीशन शब्द देखिए, तो देखिए पी ए आर टी, तो देखिए पी ए आर और ये टी, तो चार अक्षर तो मुझे मिल चुके हैं। अब देखिए आई भी यहाँ पर मिल चुका है, आई ए और आई ए। अब देखिए फिर से टी और आई आ गया, तो देखिए इसमें जो टी आई शब्द है वो देखिए दो बार यूज हो रहा है, जबकि प्रिपरेशन शब्द में जो टी आई अक्षर है वो सिर्फ एक बार आ रहे हैं, पर यहाँ पर पार्टीशन शब्द में टी और आई जो है दो बार यूज हो रहे हैं, तो ये शब्द भी नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि टी आई जो है सिर्फ एक बार है प्रिपरेशन शब्द में और यहाँ पर दो बार यूज हो रहा है, तो जो पार्टीशन शब्द भी है प्रिपरेशन शब्द से नहीं बनाया जा सकता। अब देखिए जो चौथा ऑप्शन है P A double R O T, तो देखिए पी और ए, तो देखिए पी और ए आपको यहाँ पर मिल चुका है। अब देखिए डबल आर, तो एक आर ये मिला है और एक आर ये मिला है। इसी तरह देखिए ओ और टी, देखिए ओ ये है और टी ये है, तो मतलब पैरेट शब्द जो है प्रिपरेशन शब्द के अक्षरों का यूज करके हम बना सकते हैं। तो इसका जो आंसर होगा वो क्या होगा, पैरेट। मतलब प्रिपरेशन शब्द के अक्षरों का यूज करके हम पैरेट शब्द बना सकते हैं। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है एग्जामिनेशन। तो एग्जामिनेशन शब्द के अक्षरों का यूज करके इन चार ऑप्शनों में से हम कौन सा शब्द बना सकते हैं। तो देखिए सबसे पहला ऑप्शन देखें तो एग्जामिनर। तो देखिए एग्जामिनर में देखिए आप यहाँ तक पहले पांच अक्षर और इसके पांच अक्षर देखिए सेम है यहाँ तक, और देखिए छठवां अक्षर जो है एन है और इसमें भी एन है, यहाँ तक तो सेम है। देखिए दोस्तों अब जो ई है एग्जामिनेशन में सिर्फ एक बार आ रहा है, पर यहाँ एग्जामिनर में दो बार आ रहा है, तो ये शब्द भी नहीं बना सकते। अब देखिए दूसरा शब्द लिखा हुआ है एनिमल। तो देखिए ए देखिए ए एन आई, तो ये तीन अक्षर तो हमें मिल चुके हैं। अब देखिए एम भी है, हमें मिल चुका है। अब देखिए ए और एल, तो देखिए दोस्तों इसमें जो एल अक्षर है वो एग्जामिनेशन में कहीं नहीं आ रहा, तो जी एनिमल भी शब्द नहीं बनेगा एग्जामिनेशन से। इसी तरह देखिए एनिमेशन, देखिए ए एन I am, तो देखिए ए एन I am चार अक्षर तो हमें मिल चुके हैं यहाँ तक। अब देखिए ए और ये ए भी मिल चुका है हमें। इसी तरह देखिए टी आई ओ एन, तो देखिए टी आई ओ एन मतलब एनिमेशन शब्द जो है एग्जामिनेशन से बनाया जा सकता है। देखिए ए एन I am A, तो यहाँ तक तो हमें मिल चुका है। इसके बाद देखिए टी आई ओ एन, तो एक एनिमेशन शब्द जो है एग्जामिनेशन शब्द के अक्षरों का यूज करके हम बना सकते हैं। तो इसका जो ऑप्शन होगा वो सी ऑप्शन होगा। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है। अब ये जो शब्द दिया गया है शब्द के अक्षरों का यूज करके हम इन चार ऑप्शनों में से कौन सा शब्द बना सकते हैं। देखिए दोस्तों पहला शब्द जो लिखा हुआ है ओपन, तो क्या हम इस शब्द से ओपन बना सकते हैं? तो देखिए ओ पी ई, देखिए इस शब्द में कहीं भी ई अक्षर नहीं आ रहा है, पर यहाँ पर ई अक्षर का यूज हो रहा है, तो ओपन शब्द जो है नहीं बना सकते क्योंकि ओपन शब्द का जो ई अक्षर है वो इस शब्द में कहीं भी नहीं है। इसी तरह देखिए ओ पी आई यू एम, दूसरा शब्द देखिए ओ पी आई यू एम, देखिए ओ और पी तो हमें मिल गए हैं। अब देखिए आई, आई भी यहाँ मिल गया है। यू देखिए, यू दे देखिए यू अक्षर जो है इस शब्द में कहीं भी नहीं आ रहा, तो ये जो दूस-, जो दूसरा ऑप्शन है ये शब्द भी नहीं बनाया जा सकता। अब देखिए तीसरा शब्द देखिए ओपिनियन लिखा हुआ, तो देखिए ओ पी आई तीन अक्षर तो हमें मिल चुके हैं। इसी तरह देखिए एन भी मिल चुका है। अब देखिए आई जो है यहाँ पर भी है। अब देखिए ओ और ऑन, मतलब ओपिनियन जो शब्द है इस शब्द से बनाया जा सकता है। देखिए दोस्तों आपके सामने अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है एनवायरनमेंट, तो एनवायरनमेंट शब्द के अक्षरों का यूज करके हम इन चार ऑप्शनों में से कौन सा शब्द बना सकते हैं। देखिए देखिए दोस्तों पहला शब्द लिखा हुआ है एमिनेंट। एमिनेंट क्या मैं एनवायरनमेंट के अक्षरों से बना सकता हूँ? तो देखिए एमिनेंट, देखिए ई एम आई, देखिए ई ये है, एम ये है और आई ये है, तो ई एम आई, फिर देखिए एन ई एन टी, तो देखिए एमिनेंट शब्द जो है मैं एनवायरनमेंट शब्द के अक्षरों का यूज करके बना सकता हूँ। तो एंट्रेंस को चेक करिए, देखिए ई एन टी, तो देखिए टी यहाँ पर है, आर और देखिए ए, देखिए इस शब्द में जो एनवायरनमेंट शब्द में इस अक्षर जो है कहीं भी नहीं आ रहा, तो ये दूसरा ऑप्शन नहीं होगा, मतलब इसका जो पहला ऑप्शन है यही इसका आंसर होगा कि एमिनेंट शब्द जो है हम एनवायरनमेंट शब्द के अक्षरों का यूज करके बना सकते हैं। देखिए दोस्तों ये शब्द संरचना का टाइप टू है, शब्द के अक्षरों से विकल्प का शब्द ना बनना। देखिए दोस्तों इससे पहले हमने देखा कि आपको एक शब्द दे दिया जाता था और आपसे बोला जाता था कि उस शब्द के अक्षरों का यूज करके आपको दिए गए चार ऑप्शनों में से वह कौन सा शब्द है जो बनाया जा सकता है। इस टाइप में आपको एक शब्द दे दिया जाएगा और आपसे कहा जाएगा कि उस शब्द के अक्षरों का यूज करके वह कौन सा शब्द है जो आप नहीं बना सकते इन दिए गए ऑप्शनों में से। इस तरह आपको Solve करना है। देखिए आपके सामने एक नोट लिखा हुआ है, दिए गए वैकल्पिक शब्दों में से उस शब्द को चुनिए जो दिए गए शब्द के अक्षरों का प्रयोग करके नहीं बनाया जा सकता। मतलब इससे पहले हमने जो टाइप देखा था उसमें हम बना सकते थे और अब इसमें हमें ये बताना है कि हम कौन सा शब्द नहीं बना सकते हैं दिए गए शब्द के अक्षरों का यूज करके। तो देखिए देखिए दोस्तों, अभी ऐसे लिखा हुआ है कारपेंटर, तो हमें देखना है कि कारपेंटर शब्द के अक्षरों का यूज करके हम कौन सा शब्द नहीं बना सकते। आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, हमें ये बताना है कि वह कौन सा शब्द होगा जो हम कारपेंटर के अक्षरों का यूज करके नहीं बना सकते इन चार ऑप्शनों में। तो देखिए सब, देखिए पहला शब्द लिखा हुआ है रिपीटेंट, देखिए आर और ई, देखिए आर ई और ये पी ई, तो देखिए चार अक्षर तो मुझे मिल चुके हैं एन और टी, तो मतलब रिपीटेंट जो शब्द है मैं बना सकता हूँ कारपेंटर शब्द के अक्षरों का यूज करके। देखिए ये पेंटर क्या हम बना सकते हैं, तो देखिए पी पी ए आई, देखिए ये शब्द जो है हम नहीं बना सकते हैं क्योंकि जो इसका तीसरा अक्षर है आई, और जबकि कारपेंटर में कहीं भी आई अक्षर का यूज नहीं किया गया है, तो हम जो पेंटर शब्द जो है वो कारपेंटर शब्द के अक्षरों का यूज करके नहीं बना सकते। तो इसका जो आंसर होगा क्या होगा, बी ऑप्शन होगा। इससे पहले जो हमने टाइप किया था उसमें हमें यह बताना था कि हम दिए गए शब्द के अक्षरों का यूज करके कौन सा शब्द बना सकते थे, पर इस टाइप में हमें यह बताना है कि हम दिए गए शब्दों के अक्षरों का प्रयोग करके कौन सा अक्षर नहीं बना सकते हैं। देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है डिस्ट्रीब्यूशन। तो देखिए इसमें भी चार ऑप्शन दिए गए हैं, हमें वह शब्द बताना है जो हम डिस्ट्रीब्यूशन शब्द के अक्षरों का यूज करके नहीं बना सकते। तो देखिए सबसे पहले लिखा हुआ है सिचुएशन, देखिए एस आई, तो देखिए एस और आई, टी यू ए, देखिए ए जो है, देखिए इस शब्द में ए कहीं भी नहीं है, ए अक्षर जो है डिस्ट्रीब्यूशन शब्द में कहीं नहीं आ रहा, पर इसमें क्या आ रहा है, ए आ रहा है। तो मतलब जो पहला ऑप्शन ही इसका आंसर होगा। जो सिचुएशन शब्द जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन शब्द के अक्षरों का यूज करके हम नहीं बना सकते, क्योंकि डिस्ट्रीब्यूशन शब्द में जो ए अक्षर है वो कहीं पर नहीं है, जबकि सिचुएशन में ए आ रहा है। देखिए दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ कैरेक्टर। तो हमें बताना है कैरेक्टर शब्द के अक्षरों का यूज करके हम इन चार ऑप्शनों में से कौन सा शब्द नहीं बना सकते। तो यदि आप पहला शब्द देखें ट्रैकर, तो देखिए टी, देखिए टी आर ए सी, तो ये चार अक्षर मुझे यहाँ तक मिल चुके हैं। अब देखिए ई और आर भी मिल चुके हैं, मतलब ट्रैकर शब्द जो है मैं कैरेक्टर शब्द के अक्षरों का यूज करके बना सकता हूँ, ये तो बना सकता हूँ। अब देखिए चार्टर, तो देखिए C H A R, C H A R, ये चार अक्षर, ये चार अक्षर यहाँ तक हो गए। अब ये टी ई आर, ये टी ई आर, तो चार्टर शब्द जो है वो मैं कैरेक्टर शब्द के अक्षरों का यूज करके बना सकता हूँ। अब देखिए H E A R T Y, ये शब्द क्या मैं कैरेक्टर शब्द के अक्षरों का यूज करके बना सकता हूँ। तो देखिए एच और ई, तो देखिए एच ये है और ई ये है, दो अक्षर हो चुके हैं। अब देखिए ए और आर, तो देखिए ए आर ये हो, हो चुका है। अब देखिए टी, टी यहाँ पर है। अब देखिए बाय, बाय अक्षर जो है कैरेक्टर शब्द में कहीं भी नहीं आ रहा, तो मतलब ये तीसरा ऑप्शन है, यही वह शब्द है जो मैं कैरेक्टर शब्द के अक्षरों का यूज करके नहीं बना सकता। तो इसका जो ऑप्शन आंसर होगा वो क्या होगा, ये तीसरा ऑप्शन ही इसका आंसर होगा। जो तीसरा ऑप्शन हार्टी, हार्टी जो शब्द है H E A R T Y, वह शब्द ये, ये वह शब्द है जो मैं कैरेक्टर शब्द के अक्षरों का यूज करके नहीं बना सकता हूँ। देखिए दोस्तों, यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।